कि 17 से 22 में मुझे 10 साल के एज की तो आ रहा हूं कितने बच्च भी ओदेने के लिए खड़ा हूँ इतना पेसेंस रखना चाहिए कि जब मैं खड़ा हूँ हूँ मैं आपकी बात को सुन दा था मैं तो वही बोलने के लिए आया हूँ कि आपको जन संख्या की चिंता हो रही है मुझे इसमें अच्छा लगा कि इसको कैसे कंट्रोल किया जाए मैं यद्धे भी पहले भी सोज रहा था कि चलिए समाजबादियों में कुछ तो प्रोग्रेस हुई है माने मिदाबल प्रोग्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् 2017 से लेकर के 2022 में जो एज ग्रुप है 15 साल का उसमें कितनों बच्चों की संख्या बढ़ गई है 2017 से लेकर के 2022 तक 15 साल के ग्रुप में बच्चों की कितनी संख्या बढ़ गई है क्या उन बच्चों के भविस के बहतर बनाने के लिए और उनको नौकरी रोजगा दिलाने के लिए आपके नैशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहित और खार्जकर उत्तर प्रदेश की सरकार डवल इंजिन की सरकार जो ये कहती है कि अनिम्प्लॉइमेंट रेशो हमारा ये है इंप्लॉइमेंट रेशो नहीं बताते हैं अनिम्प्लॉइमेंट रेशो ये है तो वो क्या इन बच्चों की संख्या बताएगी सरकार मैं अदेश मौदे मानी मुखंदी से जाना चाहता हूं कि 2017 से 2022 के बीच में जो एज ग्रूप 15 साल का है वो संख्या कितनी होगी कितने बच्चे आ गए होंगे उसमें और वो इससे संबंदित नहीं है उसकी संख्या क्या होगी उसकी मुझे बहुत अच्छा लगा कि नेता विरोधी दल को अब जन संख्या की चिंता होने लग गई है अद्देश मोथे और सवाल यह है अगर मुखंदी ये 86 में 56 बताना चाहें और फिर बता दो 86 में 46 बताना चाहें उसको नियंतित करने के लिए ही हम लोग समान कानून की बात करना चाहते हैं मैं कि लेकिन अध्यक्जी अरे आज फिर आपउदे अरे माने मुखंदी ये उसके रावने मुखंदी से जाना चाहता हूं कि 17 से 22 में मुझे इसको कैसे कंट्रोल किया जाए मैं यद्देपी पहले भी सोज रहा था कि चलिए समाजवादियों में कुस्तो प्रोग्रेस हुई है और प्रोग्रेस देखे अच्छा है प्रगतिगे बारे में सोचना चाहिए यह पांच नंबर के प्रश्ण में भी मानिया बेसिक सिक्सा मंत्री से प्रश्ण पूछा जा रहा था एक प्रदेश एक कोर्स एक मुल्य यानि एक देश एक कानून यह भी जोड़ देते तो और अच्छा होता है कि सरकार क्या कर रही है यह तो यह तो सर्वेग बताते हैं अनिम्प्लाइमेंट रिट अरे उत्तर आगया है उत्तर आए ते लाइव तो नहीं है देख जी देजी यह लाइव चला है क्या आजा बहुत धनिवाद आपका लाइव अनिम्प्लाइमेंट रिट यह इंप्लाइमेंट उपलव्द कराने पे रही निरुवर करता है और 2016 17 उत्तर प्रदेश का अनिम्प्लाइमेंट रिट 19-29 अधिक था 19% से धिक था और आज के दिन पर यहाँ अनिंफ्लैमेंट उत्तरप्रदेस का तीन से चार के बीच में हैं यह दिखाता है भोजकार के उसर सिर्जित हुए हैं लोगों को पारदर्सी तरीके से नौकरियां मिल लई हैं लोगों को इमानदारी से नौकरी मिल लई है और नौकरी की कोई भी प्रकरिया मान्य नयायले के द्वारा बीच में इसलिए बाद ही तनी की जाती है क्योंकि मानने नयाले को भी मलूम है कि प्रकरिया में पारदर्शिता है, प्रकरिया में पूरी सुचिता है और पूरी इमानदारी के साथ सरकार इस कारिकरम को आगे वढ़ा रही है उत्तर प्रदेश के इस प्रसेप्शन के कारण ही Global Investor Summit में 36 लाग करोड उपे के निवेश के प्रस्ताव पराप्त हुए है जो एक करोड नए नौकरी और रोजगार का सिर्जन उत्तर प्रदेश के अंदर करेगी यह भी उत्तर प्रदेश के युवाओं के लिए एक आउसर है और उत्तर प्रदेश के युवाओं को तकनी की दिस्से सक्सम बनाने के लिए ही दो करोड युवाओं को टैबलेट और स्मार्ट फोन उप्लब्द करवाई जा रहे है प्रश्नों का समय सबाब बैठेए प्रश्नों का समय सबाब नो खदब बैठेए